Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ कलेजी पनीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मैंने ये रेसिपी पहले भी शेयर की हुई है, लेकिन मैं आज आपको और अच्छे से मैं इसे बताने वाली हूँ, तो इंग्रेडिएंट ज़रूर देखिएगा। तो ये है प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है तड़के के लिए। ये है जावित्री, दालचीनी, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, लौंग और इलायची, काली मिर्च, और ये हरी इलायची, बड़ी इलायची, और ये है पनीर के पीसेस जिसे मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। एंड ये प्याज को मैंने लंबा काटा हुआ है मसाले के लिए। एंड ये है हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा, और ये मैंने लिया हुआ सब्ज़ी मसाला। एंड हाँ, मेन इंग्रेडिएंट है सोया सॉस, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो कुछ इतने इंग्रेडिएंट हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑयल को गर्म कर रही हूँ, जिसमें अपने अपने पनीर के पीसेस को फ्राई करूँगी। तो बस कुछ इस तरीके से पनीर के पीसेस को मैं इसमें फ्राई करूँगी। तो सारे पीसेस मैंने एक साथ डाल दिए हैं। एंड नॉर्मली आप पनीर को जितना फ्राई करते हैं, आपको उसको हल्का सा और भी फ्राई करना है। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको पनीर को फ्राई कर लेना है। एंड पनीर को कुछ इस तरीके से क्रिस्प फ्राई करना है आपको, क्योंकि हम इसे कलेजी पनीर बना रहे हैं, तो हल्का सा इसमें ब्राउन कलर आना चाहिए। तो ये देखिए, अब मैं इसमें मैरिनेट कर रही हूँ। तो जिसे मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ये चिली फ्लेक्स और ये सब्ज़ी मसाला। एंड अब मैं इसमें डालूँगी टू टेबल स्पून सोया सॉस, क्योंकि हमें पनीर को अच्छे से मैरिनेट करना है। एंड कलेजी पनीर का कलर एकदम ब्लैक होता है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा सोया सॉस इसमें ऐड कर रही हूँ। तो बस अब आपको इसे मिक्स कर देना है एंड अच्छे से मिक्स करना है, ताकि हमारे मसाले अच्छे से हमारे पनीर में कोट हो जाए। तो ये देखिए मैरिनेट हो चुका है, तो इसे हम साइड पे रखते हैं। एंड ऑयल हमारा गर्म था, तो मैंने इसमें डाल दिया है तेज़पत्ता और ये थोड़ा सा ज़ीरा मैंने इसमें डाल दिया है। एंड अब मैं थोड़ा सा हींग इसमें डाल रही हूँ। एंड ये प्याज जो मैंने बारीक चॉप करके रखी हुई थी वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ। एंड प्याज हमारी पक रही है, तो इस समय मैं अपना मसाला बना रही हूँ, जिसमें मैंने प्याज डाल दिया है, गार्लिक डाल दिया है। एंड ये देखिए मैं इसमें अब खड़े मसाले डाल रही हूँ, तो जावित्री और ये दालचीनी मैं तोड़ के डाल रही हूँ, क्योंकि मिक्सर में इजीली ताकि ग्राइंड हो जाए। और ये तेज़ पत्ता मैं इसे ग्राइंड करके डाल रही हूँ, लाल मिर्च, काली मिर्च और ये लौंग और हरी इलायची और बड़ी इलायची। तो ये देखिए ग्राइंड हो चुके हैं, तो मसाला हमारा बन के रेडी है। एंड प्याज भी हमारी यहाँ पे पक चुकी है, तो अपना मसाला भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। मसाला डाल के आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है, मसाले को आपको अच्छे से भूनना है। तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है। तो ये देखिए मसाला भून चुका है, तब मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ, जैसे कि ये सब्ज़ी मसाला पाउडर और ये हल्दी मैं इसमें डाल रही हूँ और ये लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर तो मिर्च मैंने मसाले में भी पीसी हुई थी, इसलिए मैंने मिर्च पाउडर कम ही डाला हुआ है। तो अब मैं मसाले को कुछ देर भूनने के बाद इसमें सोया सॉस ऐड कर रही हूँ। तो सोया सॉस इसका की इंग्रेडिएंट है, तो आप सोया सॉस डालना स्किप मत करिएगा। तो ये देखिए इसे डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए मसाले ने अपना ऑयल रिड्यूस कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो पानी आपको जितना ज़रूरत हो ग्रेवी के लिए। अगर आप थिक ग्रेवी चाहते हैं तो पानी कम डालें एंड अगर आपको थोड़ी सी पतली चाहिए तो आप उसमें पानी डाल सकते हैं। तो जैसे ही इसमें एक बॉयल आ चुका था, मैं अपने मैरिनेट किए हुए पनीर इसमें ऐड कर रही हूँ। एंड पनीर डालने के बाद बस आपको एक बॉयल और लगाना है इसमें। एंड अब मैं थोड़ा सा ये फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ, जो कि मैंने अपने घर पे ही रेडी की हुई थी। तो क्रीम डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर दें। तो ये देखिए बॉईल हो चुका है, मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। तो बस पाँच से दस मिनट में इसे और पकाऊंगी तो बस बन के रेडी हो जाएगी हमारी कलेजी पनीर। तो ये देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आया है हमारी कलेजी पनीर का, बिल्कुल मार्केट जैसी बन के रेडी हुई है ये। तो बस मैं आपको थोड़ा सा क्लोज शॉट दिखा रही हूँ इसके। एंड गैस की फ्लेम को मैं कर दूँगी बंद। तो ये लीजिए बन के तैयार है हमारी कलेजी पनीर। आपको ये रेसिपी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा, अपने रिव्यू ज़रूर शेयर करिएगा एंड प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।